तो फाइनली वो वीडियो आज मैं पब्लिश कर रहा हूँ जिस वीडियो का आपको काफ़ी टाइम से इंतजार था। होम थिएटर बोर्ड की वायरिंग बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही सरल तरीके से यहाँ आपको सीखने के लिए मिलेगी। इसमें जो जो सामान लगता है वो मैं सब यहाँ पर आपको दिखाता हूँ सबसे पहले, उसके बाद हम स्टेप बाय स्टेप्स की वायरिंग करेंगे। सबसे पहली चीज़ है होम थिएटर का बोर्ड, जो कि यहाँ पर सबसे मेन काम इसी का रहता है। ये होम थिएटर का बोर्ड मैंने इसको पूरा रिव्यू भी किया है, इसका अनबॉक्सिंग वगैरह का सब मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ, उसको आपने अभी तक नहीं देखा है तो देख सकते हैं, वो आपकी मर्जी है, नहीं भी देखते तो भी चलेगा। ये होम थिएटर के बोर्ड में एक खास बात है, इसमें ट्रेबल का भी ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है, बेस के साथ साथ ट्रेबल का भी, इसको भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। इसको रखते हैं साइड पे, और साथ में दो स्पीकर जो डुअल चैनल के लिए यहाँ पर हमें ज़रूरत पड़ेगी, इसको हम रखते हैं साइड पे। बारह जीरो बारह का ट्रांसफार्मर, लोकल ट्रांसफार्मर है, एंड यहाँ पर दो एम्पियर में है। अगर आपके पास दो नहीं है तो एक या फिर तीन चार पाँच एम्पियर का भी आप ले सकते हैं। एक ब्लूटूथ का कार्ड है, इसे काफ़ी लोग यूएसबी पैनल भी कहते हैं। तीन यहाँ पर पोटेंशियोमीटर हैं, एक वॉल्यूम के लिए और दो बेस ट्रेबल के लिए। वॉल्यूम के लिए मैं यहाँ पर हंड्रेड के का इस्तेमाल करूंगा और बेस ट्रेबल के लिए सैंतालीस सैंतालीस के का। अगर सैंतालीस भी नहीं है तो आपके पास हंड्रेड के का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर तीनों में वायर लगा के मैंने तैयार किया हुआ है। नहीं, जितनी भी चीज़ों की जरूरत इस बोर्ड की वायरिंग में पड़ती है वो सभी की सभी हमारे पास है। बस एक चीज़ और है, सामने देखते हैं वूफर, यानी कि बेस के लिए इस स्पीकर का इस्तेमाल करूंगा। आ, हमारे पास आ, वो वाला वूफर तो नहीं है, लेकिन इसमें क्वालिटी वूफर वाली ही है। मैंने खुद ही इसके पर्दे को चढ़ाया और इसमें बेस की क्वालिटी मैंने इसमें दी हुई है। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम पोटेंशियोमीटर की वायरिंग करेंगे। सबसे पहले हमारा बेस और ट्रेबल का यहाँ पर पोटेंशियोमीटर कनेक्ट होगा। अब मैं आपको थोड़ा सा और भी तरीके से समझाऊं, अगर आप सीखना चाहते दिल से तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देख लेना। आपको इन फ्यूचर कभी भी कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा और कोई भी आपको दोबारा वीडियो के देखने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। एक बार इसको ढंग से देख लीजिएगा। अब यहाँ पर जो पोटेंशियोमीटर है इसको हम बेस या ट्रेबल किसी में भी इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर तीन वायर इस तरीके से मैंने लगाई हुई है, देखिए तीन वायर। अब यहाँ पर जो तीन वायर के कनेक्शन है इस तरीके से होने हैं, देखिए सीरियल वाइज, फर्स्ट दूसरा तीसरा, यहाँ पर इस तरीके से इसकी पोजीशन रहेगी और सामने फर्स्ट दूसरा तीसरा। यहाँ पर देखिए फर्स्ट दूसरा तीसरा, इस तरीके से आप इसको अगर कनेक्टर है तो कनेक्टर लगा लीजिए, मेरे पास कनेक्टर नहीं है, मैं इस तरीके से यहाँ पर इसके जस्ट पीछे सोल्डरिंग कर लूंगा इस तरीके से। फर्स्ट वाला यहाँ पर, दूसरा वाला बीच में, तीसरा वाला ये पे। मेरे पास कनेक्टर नहीं है तो यहाँ पर मैं डायरेक्टली इनको इसके जस्ट पीछे जोड़ दूंगा यहाँ पर इस तरीके से, ये बेस का, इसके बगल में ट्रेबल का। तो चलिए यहाँ पर हम जोड़ लेते हैं इसको। हम हमने उल्टा किया तो काला वाला हमारा लास्ट में चला जाएगा।
तो चलिए जल्दी से हम इसको कनेक्ट कर लेते हैं। इस पे जुड़ गया है, ये बीच वाले पे जुड़ गया है और ये सबसे लास्ट में जुड़ गया है। इसके कनेक्शन हमने कर लिए हैं। ब्लैक वाला हमारा फर्स्ट में इस तरीके से आया हुआ है, देख सकते हैं। अब इसके बगल में है हमारा trable का, टी आर ई trable लिखा हुआ है, बेस का बेस में बी ई एस एस लिखा हुआ है trable. तो trable में हम इस वाले को कनेक्ट करेंगे। इस तरीके से हम इसको भी सोल्डरिंग कर लेते हैं सीरियल वाइज बिल्कुल। चलिए इसको हम जोड़ लेते हैं सीरियल वाइज। बेस के बगल में trable है। उसके बाद हम करेंगे वॉल्यूम स्विच के कनेक्शन। थोड़ा सा वॉल्यूम स्विच के कनेक्शन में आपको ध्यान ज़्यादा देना होगा क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा कन्फ्यूजन आपको हो सकता है, इसलिए आप कंफ्यूज ना रहें। तभी तो आपको बोलता हूँ हमेशा स्टेप बाय स्टेप जरूर देखें। काफ़ी लोग क्या है ना, जल्दबाजी के चक्कर में वीडियो को स्किप कर बैठते हैं। स्किप करने के चक्कर में काफ़ी सारी जो इंपॉर्टेंट जानकारी है वो मिस कर देते हैं और लास्ट में कमेंट में बोलते हैं सर ये चीज़ तो इसमें बताई नहीं है। इसलिए हमेशा वीडियो को बिना स्किप किए ज़रूर देखें। देखिए सीरियल वाइज मैंने इसको कनेक्ट किया हुआ है। बेस और trable के हमारे कनेक्शन हो चुके हैं। ये देखिए जो कलर मैंने यहाँ पर वायर की डाली हुई है, पहले मैंने ब्लैक डाली हुई है और ब्लैक यहाँ पर इस पॉइंट में आएगी, सीरियल वाइज चलेगी बिल्कुल वैसे ही। जैसे मैं आपको एक सिंपल वॉल्यूम बटन दिखाना चाहूँगा। देखिए इसके जैसे तीन पॉइंट ये दिए गए ना, देखिए ये देखिए जैसे इसके ती, तीन पॉइंट यहाँ पर दिए गए हैं, first point, second point, third point, तो वैसे ही ये यहाँ पर, ये यहाँ पर, ये यहाँ पर इस तरीके से कनेक्ट होने और बटन इस तरीके से फ्रंट में होएगा। चलिए ये कनेक्शन हो चुका है। अब हम करेंगे वॉल्यूम बटन के कनेक्शन। इसके कनेक्शन थोड़ा सा अलग होंगे। यहाँ पर पहले मैं आपको समझाता हूँ इसमें कहाँ पर लगेगा। जो हमारा वॉल्यूम बटन लगेगा यहाँ पर लगेगा, शायद बी एस सी आउटपुट लिखा है, वी एस सी आउटपुट यहाँ पर, और यहीं पे लगेगा, या जो भी लिखा है हमने कनेक्शन यहीं पे करने हैं वॉल्यूम बटन के। वैसे वी एस सी का वॉल्यूम कंट्रोल रहता है, बट यहाँ से ए you x input भी होता है, इसी वाले पॉइंट से ए you x input भी होता है। अब यहाँ पर तीन पॉइंट से दिए गए हैं, एक ग्राउंड का रहेगा और एक लेफ्ट का, एक राइट चैनल का इनपुट रहेगा। यहाँ से लेफ्ट राइट को इनपुट कराएंगे, यानी कि इस कार्ड से जो हमारी तीन वायर, ये तो हमारी पावर की है और ये हमारी अलग कट कट करके रख लेते हैं क्योंकि ये हमारा एफएम का एंटीना है। चलिए इसको हम अलग कर लेते हैं पहले, इस एफएम के एंटीना को हम अलग कर लेते हैं। अब बचती हमारे पास यहाँ पर तीन वायर, तीन वायर बचती हैं जिसे हम लेफ्ट राइट और ग्राउंड बोलते हैं। आप यहाँ पर ध्यान से देखिए, R O L O A G, right output, left output, audio ground, ठीक है। बीच का ग्राउंड का है और इधर का लेफ्ट का, इधर का राइट का है, तीन ही है लेफ्ट राइट। ये जो है आपका पेन ड्राइव वगैरह लगेगा, इसमें ब्लूटूथ वगैरह लगेगा, यहाँ से आपका साउंड बनेगा और यहाँ से सिग्नल इन वायर के थ्रू लेफ्ट राइट और ग्राउंड यहाँ पे जाएगा।
अब यहाँ पर तीन वायर यहाँ से निकले और वो तीन वायर कहाँ पे कनेक्ट होंगे, देखिए यहाँ पर वॉल्यूम कंट्रोल का दिया गया, इन तीनों में से एक ग्राउंड का है। ग्राउंड का कौन सा है, इसको जस्ट मैं उल्टा करूं और देखूं ग्राउंड का कौन सा है, तो ग्राउंड का हमेशा जो ग्राउंड का रहेगा वो हमेशा आपका सभी के कॉमन नेगेटिव से जुड़ा रहेगा और इस कैपेसिटर के नेगेटिव से भी जुड़ा रहेगा। और यहाँ पर जो अठहत्तर जीरो पाँच रेगुलेटर है इसके बीच से जुड़ा रहेगा ग्राउंड का। अब चलिए ग्राउंड का हम फाइंड करते हैं। वैसे ट्रैक करके मैं आपको दिखा देता, लेकिन चलिए मल्टीमीटर से आपको बताऊंगा तो आपको सही तरीके से यहाँ पर आपको बिल्कुल पता चलेगा। मल्टीमीटर को सबसे पहले हम बजर की रेंज पर रख लेते हैं और यहाँ पर जो अठहत्तर जीरो पाँच का वोल्टेज रेगुलेटर लगा हुआ है जो पाँच वोल्ट बनाता है उसके बीच की पिन पे हम इस तरीके से रखेंगे इसको। और यहाँ पर इन तीनों पिनों में जो भी ग्राउंड रहेगा उसमें बीप साउंड आने लगेगा। देखिए ये फर्स्ट वाला ग्राउंड का है, दूसरा तीसरा ग्राउंड का नहीं है, फर्स्ट वाला हमारा ग्राउंड का है। तो फर्स्ट वाला ग्राउंड का है, इसको हम ट्रैक करके भी आपको दिखाना चाहेंगे। ये जो आपका ट्रैक जा रहा है यहाँ पर और यहाँ से होते हुए देखिएगा यहाँ पर आ रहा है और यहाँ से होते हुए यहाँ, यहाँ से होते हुए यहाँ आ जा रहा है। यहाँ पर एक जंपर लगा हुआ रहेगा पक्का, ये देखिए यहाँ पर एक जंपर लगा हुआ है, देखिए जे करके जंपर। जहां पर आपको ग्राउंड की टेस्टिंग करनी होगी वहां पर अठहत्तर जीरो पाँच का बीच का पॉइंट ले लें, या फिर आप यहाँ पर इन कैपेसिटर का नेगेटिव वाला लें तो वहां वहां पर आपको ग्राउंड पॉइंट मिल जाएगा। अब ये तो रही हमारी ये सब पॉइंट्स की बात। अब बात करेंगे वॉल्यूम कंट्रोल के कनेक्शन हमें कैसे करने हैं। पहले इसकी वायरिंग मैं दिखा देता हूं मैंने किस तरीके से इसकी वायरिंग करी है, आप ध्यान से देखिएगा। ये देखिएगा, सबसे पहले इसकी वायरिंग को हम समझेंगे। यहाँ पर डुअल चैनल का यहाँ पर वॉल्यूम स्विच मैंने यूज करा है इस तरीके का डुअल चैनल। एक चैनल को ये कंट्रोल करता है, एक चैनल को ये प्लेट कंट्रोल करती है। इसमें दो प्लेट लगी हुई रहती हैं। दो आपके जो पोटेंशियोमीटर हैं वो लगाने से अच्छा आपको एक लगाने में सही रहेगा, क्योंकि एक से ही आप दोनों चैनल को कंट्रोल कर पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए अदर जो होती, जो भी होती हैं वो एक प्लेट वाली होती हैं, ये दो प्लेट वाली हैं। आगे एक प्लेट एक चैनल को कंट्रोल करती है, पीछे एक प्लेट एक चैनल को कंट्रोल करती है, या फिर आप कह सकते हैं लेफ्ट राइट ये कंट्रोल करती है। इसके कनेक्शन क्या होते हैं, जो हमारा इस कार्ड से जो सिग्नल आता है, ये जो तीन वायर में लेफ्ट राइट के माध्यम से जो सिग्नल आ रहा है, तो यहाँ पर जैसे लेफ्ट के सिग्नल को हम पकड़ेंगे, वहां से लेफ्ट आया इसमें गया, और यहाँ से क्या हो गया, एक वायर निकली और हमारे एम्पलीफायर के AUX input वाले पॉइंट में चलेगी, बीच वाली, और जो लास्ट वाली है ये हमारे ग्राउंड से कनेक्टेड होगी। यानी कि एम्पलीफायर में जो ऑडियो के पास जो ग्राउंड होता है, ऑडियो का ग्राउंड होता है या AUX का ग्राउंड होता है वो, और यहाँ से जो आया ग्राउंड वो लास्ट वॉल्यूम बटन के लास्ट में जुड़ जाएगा। ठीक है, ये तो हमारा लेफ्ट का हो गया, ये राइट का हो गया। राइट का इनपुट यहाँ से होगा और आउटपुट यहाँ से हो जाएगा। अब हम ऐसे जो हमने वॉल्यूम के कनेक्शन करे हैं, देखिए इस तरीके से यहाँ पर मैंने तीन वायर जोड़ी हुई है।
येलो और ब्लू, ध्यान से देखिएगा, येलो और ब्लू मैंने जोड़ी है। देखिए तीन वायर आ रही हैं। जो ग्रीन है वॉल्यूम बटन के लास्ट में मैंने दोनों को कनेक्ट आपस में कर लिया, क्योंकि ग्राउंड का है, ग्राउंड में लेफ्ट राइट का ग्राउंड एक ही होता है। ग्राउंड से मैंने ग्रीन वायर को निकाला है और लेफ्ट से मैंने येलो को, राइट से मैंने ब्लू को निकाला है। बीच बीच के पॉइंट से लेफ्ट राइट को निकाला है। अब बचे फर्स्ट के पॉइंट, फर्स्ट के पॉइंट में देखिए जो हमारा ब्लूटूथ का कार्ड है, फर्स्ट के पॉइंट में ब्लूटूथ का जो कार्ड है उसका लेफ्ट और राइट यहाँ पर लग जाएगा। बीच का ग्राउंड है, लेफ्ट राइट इधर उधर के हैं। बीच का ग्राउंड जो है इसको पहले हटा दूं मैं, ये वाले को हटा दूं। अब बात करते हैं इसकी। देखिए यहाँ से तीन वायर आई हुई है लेफ्ट राइट ग्राउंड की। ग्राउंड की हमेशा यहाँ पे बीच वाली रहती है। बीच वाली वायर को अभी मैं साइड कर लेता हूँ और लेफ्ट राइट की वायर को पकड़ लेता हूँ। जो लेफ्ट राइट की वायर है उसको वॉल्यूम बटन जो भी मैंने आपको दिखाया था उसके फर्स्ट फर्स्ट में इस तरीके से मैं कनेक्ट करता हूँ। लेफ्ट को इस तरफ, राइट को इस तरफ, या फिर राइट को इस तरफ, लेफ्ट को इस तरफ, आप इस तरीके से सोल्डरिंग मार दीजिए। देखिए इस तरीके से मैं आपको दिखाता हूँ। इसको इस तरफ मैंने सोल्डरिंग मार दिया है और राइट को इस तरफ सोल्डरिंग मार देता हूँ। आप कोई सा भी लेफ्ट राइट इधर उधर कर सकते हैं। तो अब बची बीच की ग्राउंड, जो ग्राउंड बची उस वायर को उठा के हम वॉल्यूम बटन के लास्ट में दे देंगे। जो हमारी ये कॉमन ग्राउंड बोर्ड को जा रही है, बस उसी में इस तरीके से इसको हम कनेक्ट कर लेते हैं। देखिए इसको भी हम ग्राउंड के साथ इस तरीके से जोड़ लेते हैं। देखिए इस कनेक्शन को आप ध्यान से देखिए और समझिए। कार्ड से हमारी लेफ्ट राइट जो निकली वॉल्यूम बटन के फर्स्ट फर्स्ट में चली गई, लेफ्ट एक साइड लेफ्ट और एक साइड राइट चली गई, यानी कि ये जो लेफ्ट है इधर चली गई, राइट इस तरफ चली गई एक चैनल पे। और जो ग्राउंड है सबसे लास्ट में कनेक्ट होगी और जो इनपुट और आउटपुट की ग्राउंड है हरी वाली वो एक साथ सबसे लास्ट में कनेक्ट हो जाएगी। बाकी जो बीच बीच की पिन है वहां से हमारा आउटपुट निकलेगा सिग्नल। ये लेफ्ट का निकला और ये राइट का हमारा निकल गया, आउटपुट निकल गया। अब तीन वायर ये आउटपुट में बची हैं। देखिए आउटपुट में तीन वायर बची हैं, ये तीन वायर हैं। उसमें जो ग्राउंड है, जो ग्राउंड है जो हमने अभी वॉल्यूम बटन इसमें वीसी कंट्रोल में हमने ग्राउंड को सर्च किया था वो था हमारा सबसे लास्ट वाला। ग्राउंड जो रहेगी हमारे सबसे लास्ट में कनेक्ट हो जाएगी। ग्राउंड हमारी थी हरी वाली, तो हमारी सबसे लास्ट में कनेक्ट हो जाएगी ग्राउंड वाली, इस तरीके से जे वाली है तो यहाँ पर ग्राउंड वाली कनेक्ट हो जाएगी। अब बची लेफ्ट राइट की, तो लेफ्ट राइट यहाँ पर आप जोड़ दीजिए। अगर आप फिर भी इसकी आइडेंटिफिकेशन करना चाहते हैं क्या यही लेफ्ट राइट का है, तो एक काम कीजिए, यहाँ पर कैपेसिटर लगे होंगे जिनकी एक एक लेग यहाँ पर इसके साथ जुड़ी रहेगी। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक पॉइंट है, यहाँ पर जस्ट पीछे उल्टा करके दिखाऊं तो एक कैपेसिटर ये लगा हुआ है, एक कैपेसिटर ये लगा हुआ है लेफ्ट राइट में। तो इन कैपेसिटर के माध्यम से हमारा सिग्नल आईसी तक जाता है। तो यहाँ पर अब मैंने आपको ट्रैक करवा दिया है। अब यहाँ पर लेफ्ट राइट में इसको मैं जोड़ लेता हूँ। चलिए, तो याद रखिए दो कैपेसिटर आपको वहाँ पर मिल जाएंगे, एक लेफ्ट के लिए मिलेगा और एक राइट के लिए मिलेगा। जो ग्राउंड है मैंने आपको यहाँ पर दिखा दिया है।
अब ये सोल्डरिंग भी हमारी हो चुकी है। तीन बटन हमारे लग चुके हैं, बेस, trable और वॉल्यूम का, और साथ में हमारे कार्ड के भी कनेक्शन हो चुके हैं। अब बात आती है कार्ड को ऑन करने के लिए फाइव वोल्ट मिलेगी कहाँ से। देखिए फाइव वोल्ट के लिए इस कार्ड में एक कनेक्टर दिया हुआ है जो हमारा फाइव वोल्ट कार्ड को जाती है। तो यहाँ पर इस कनेक्टर को लगा लेता हूँ और यहाँ पर देखिए ये ग्राउंड की और एक फाइव वोल्ट की, और यहाँ पर एक देखिए यहाँ पर एक अठहत्तर जीरो पाँच का रेगुलेटर लगा है। उस रेगुलेटर पर आप इन दोनों वायर के पॉजिटिव नेगेटिव को जोड़ लीजिए। देखिए यहाँ पर ये कनेक्टर है, इसमें पॉजिटिव इस तरफ को और नेगेटिव इस तरफ को आ रहा है, इस कैपेस-, इस कैपेसिटर के जस्ट नीचे। तो यहाँ पर चलिए मैं जोड़ लेता हूँ। पहले हम नेगेटिव को जोड़ेंगे इस कनेक्टर के इस तरफ और हम इसके बाद पॉजिटिव को जोड़ेंगे। एक सेकेंड, देखिए सोल्डरिंग हो चुका है और इस तरफ हमने इसको सोल्डरिंग कर लिया है। देखिए तो यहाँ पर एक कनेक्शन हमारे जा चुके हैं। यहाँ पर ये जो कनेक्टर इसके पीछे ये दिया गया है, यहाँ पर हमें फाइव वोल्ट मिलती है इसके लिए, तो इसको भी हमने फाइव वोल्ट दे दी। बाकी इसके कनेक्शन हमने कर लिए। अब बचे हमारे स्पीकर के कनेक्शन। यहाँ पर जो स्पीकर है इसके जो कनेक्शन होने हैं, मैं आपको स्पीकर के कनेक्शन दिखा देता हूँ। यहाँ पर एसपी लिखा हुआ है इस कनेक्टर के पीछे, देखिए एसपी लिखा हुआ है, यानी कि ये जो तीन पॉइंट एसपी मतलब स्पीकर के दिए गए हैं, एक दो तीन, बीच का ग्राउंड का है या फिर कॉमन का है, इधर उधर लेफ्ट राइट का है। मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से करना है। स्पीकर का कनेक्टर वाले पॉइंट ये तीनों हैं। अब आपको क्या करना है, स्पीकर ले लेने हैं दोनों चैनल के लिए, लेफ्ट राइट के लिए। ये दो स्पीकर हमारे हैं, ये दो स्पीकर के हमने कनेक्शन करने हैं। तो दोनों स्पीकर की हमारी ये दो दो वायर निकली हैं, दो वायर एक स्पीकर से, दो वायर एक स्पीकर से। अब क्या करना है, दोनों स्पीकर का जो नेगेटिव नेगेटिव वाली वायर है उनको एक साथ आप जोड़ लीजिए। इस स्पीकर के नेगेटिव और इस स्पीकर के नेगेटिव को एक साथ हमने इस तरीके से जोड़ लिया है। देखिएगा आपस में जोड़ लिया है। और बची हमारी कितनी वायर, अब तीन वायर। देखिए पहले मैं अच्छी से जोड़ लेता हूँ। बची हमारी कितनी वायर, तीन वायर, एक ये वायर, एक ये वायर और एक ये वायर। ये वायर जो है हमारी दोनों स्पीकर की कॉमन वायर है। तो इसको जो कॉमन वायर को है हम बीच वाले पॉइंट में इस तरीके से सोल्डरिंग मार देंगे। कॉमन वाले को बीच के पॉइंट में सोल्डरिंग कर लेंगे। देखिए इस तरीके से, अगर जगह नहीं है तो इधर उधर आप कर लीजिए, अगर है तो इस तरीके से कर लीजिए, थोड़ा सावधानी से इधर उधर ना लगे। और बाकी जो एक दोनों स्पीकर की एक एक वायर जो ये बची हुई है उनको आप इधर उधर वाले पॉइंट में कनेक्ट कर लीजिएगा इस तरीके से। बस स्पीकर के कनेक्शन भी हो चुके हैं।
अब बचे हमारे बड़े वाले बेस वाले स्पीकर के कनेक्शन। जो बेस वाला स्पीकर हमने रखा है उसके दो वायर ये हैं, इसके कनेक्शन अब जो करने हैं हमने आ, इस home theater बोर्ड में एक पॉइंट यहाँ पर मिल जाता है, वूफर लिखा हुआ, देखिए यहाँ पर वूफर लिखा हुआ मिल जाता है। दोनों पॉइंट्स में हम वूफर वाले स्पीकर के कनेक्शन करेंगे। चलिए इन दोनों वायर को मैं यहाँ पर जोड़ लेता हूँ दोनों जगह पे, नेगेटिव को नेगेटिव एंड पॉजिटिव को पॉजिटिव के साथ। फाइनली इसके कनेक्शन कर लिए। मेरे पास कनेक्टर नहीं है, अगर आपके पास है तो कनेक्टर आप लगा सकते हैं। यहाँ पर वूफर का स्पीकर हमारा जुड़ गया है, दोनों स्पीकर कनेक्शन हो चुके हैं, सब कुछ हमारे जितने भी हैं सब कुछ कनेक्शन हो चुके हैं। बचता है तो ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर बारह जीरो बारह का लेना है और ये जो कनेक्टर दिया गया है ट्रांसफार्मर का है बारह जीरो बारह। इसके जस्ट पीछे हम चलते हैं, ये तीन पॉइंट्स हैं और ये हमारा ट्रांसफार्मर है। ट्रांसफार्मर में ये रेड वायर हमारी इनपुट के लिए है और यहाँ से हमारा बारह जीरो बारह निकलेगा, तीन वायर। अब हम यहाँ पर बिल्कुल सीरियल वाइज कनेक्शन कर लेंगे। यहाँ पर ट्रांसफार्मर की जो पहली वायर है इसको हम यहाँ पर जो हमारा कनेक्टर अभी आपको बारह जीरो बारह का दिखा था ना, वहाँ पे कनेक्शन करना है। पहली वायर को पहले वाले कनेक्टर के साथ, बीच वाली वायर को कनेक्टर के बीच पॉइंट के साथ और ये वाली वायर को कनेक्टर के लास्ट वाले पॉइंट के साथ। ज़रूरी नहीं है लास्ट की वायर अगर ये वाली इस तरफ लास्ट में भी जुड़ जाती है या फिर ये वाली इस तरफ लास्ट में भी जुड़ जाती है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होएगी, क्योंकि यहाँ पर दोनों बारह बारह वोल्ट दोनों तरफ से आउटपुट होती है। तो फाइनली बहुत ही आसान तरीके से हमारे कनेक्शन हो चुके हैं। अब हम इसकी सेटिंग करते हैं और इसको अच्छी तरीके से लगाते हैं। और एक चीज़ और बताऊंगा, सभी कनेक्शन एक बार ध्यान से आपने चेक करना है, खास करके आपने यूएसबी के कनेक्शन, क्योंकि यहाँ पर अगर पाँच वोल्ट आपको एक्यूरेट नहीं मिल रही है और यहाँ पर एक चीज़ है, वायर के कनेक्शन अगर उल्टे हो गए हों तो ये ये आपका ब्लूटूथ मॉड्यूल या फिर आपका जो पेन ड्राइव या फिर ब्लूटूथ पैनल है ये तुरंत ख़राब हो जाएगा। इसलिए आप ध्यान से इसके कनेक्शन कीजिएगा या फिर इसके इंस्पेक्शन सही से कर लीजिएगा। चलिए अब यहाँ पर इसको मैं सीधा कर लेता हूँ इस तरीके से, और यहाँ पर स्पीकर को मैं इस तरफ को रख लूँगा, बिल्कुल सही से मैं सभी को लगा लूँगा, ठीक है, ताकि ये सही अच्छा भी लगे दिखने का। देखिए बेस ट्रेबल का ये है, ये बेस का, ये ट्रेबल का, ये वॉल्यूम का। यहाँ पर मैं टेप लगा के इन दोनों पोटेंशियोमीटर को इस तरीके से लगा लेता हूँ सही से, ताकि ये बिल्कुल यहाँ पर लग जाए। आप चाहे तो वीडियो को स्किप कर सकते हो, वो आपकी मर्जी है, देखना चाहे तो लाइव देख सकते हैं सब कुछ। देखिएगा दूसरा पोटेंशियोमीटर मीटर हमारा लग चुका है। अब आए वॉल्यूम का, तो वॉल्यूम का भी इसके जस्ट बगल में हम लगा लेते हैं। काफ़ी दिनों से डिमांड थी, आपके लिए वीडियो बन चुकी है। अब आपका फ़र्ज बनता है वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। फाइनली तीनों पोटेंशियोमीटर हमारे लग चुके हैं।
एंड यहाँ पर ये मेन वाला वॉल्यूम का रहेगा और ये सब हमने बंद कर दिया। एंड यहाँ पर इसको मैं इस तरीके से रख लेता हूँ और दोनों स्पीकर हमारे ये लग चुके हैं और बेस वाले स्पीकर को मैं इस तरफ रख लेता हूँ। पूरा सेटअप तैयार है, बस अब इसको टेस्ट करना है। फाइनली सेटअप रेडी हो चुका है, अब हम इसको प्ले करेंगे और यहाँ पर हम आपको इसका पूरा साउंड क्वालिटी वगैरह दिखाएंगे। चलिए सॉन्ग को प्ले करता हूँ। अब इसका वॉल्यूम मैं धीरे धीरे बढ़ाऊंगा। अभी स्पीकर से साउंड आ रहा है, अब मैं धीरे धीरे बेस को बढ़ाऊंगा। पहले मैं आपको स्पीकर का साउंड सुना देता हूँ दोनों चैनल्स का। trable को बढ़ाता हूँ, अब बेस बढ़ाऊंगा धीरे धीरे, धीरे धीरे बेस बढ़ाऊंगा। तो फाइनली आपने इसका साउंड सुन लिया होगा। बहुत ही सरल तरीके से और बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से मैंने इसके वायरिंग पूरा आपको सिखा दिया है। वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा, साथ ही एक प्यारा सा कमेंट आपकी तरफ से होना चाहिए। Thank you so much.